नमस्कार दोस्तों, मैं विशाल सकपाल आप सभी का अपने चैनल Janani Services में स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Tax Saving Schemes के बारे में जो आएगी eighty, section 80C के अंतर्गत। तो आइए देखते हैं। आप Income Tax कानून के section 80C के तहत आने वाले निवेश विकल्पों में 1.5 लाख रुपए से अधिक का भी निवेश कर सकते हैं, पर टैक्स बचाने के लिए सिर्फ आप 1.5 लाख रुपए तक का ही सीमित होगा। आमतौर पर Income Tax कानून के section 80C के तहत आने वाले टैक्स बचत के सभी निवेश में लॉक इन होता है। इसका मतलब यह है कि निवेश करने के बाद कुछ समय तक आप इनमें से कई, अ, इनमें से पैसे नहीं निकाल सकते। आइए तो अब हम जानते हैं, अ, टैक्स बचत के लिए, अ, लोकप्रिय उत्पादों के बारे में, जिनमें निवेश करने पे आपको section 80C के तहत टैक्स बचत का लाभ मिल सकता है। सबसे पहला है PPF, Public Provident Fund. आप अपने जीवन साथी या बच्चों के नाम से बैंक या पोस्ट ऑफिस में, अ, खाता खोल के PPF अकाउंट में, अ, निवेश कर टैक्स में राहत पा सकते हैं। अगर आप PPF में, अ, निवेश करते समय माता-पिता के नाम से या भाई-बहन के नाम से अकाउंट, उम, सेविंग करते हैं तो आपको टैक्स का कोई लाभ नहीं मिलेगा। PPF अकाउंट जिस वर्ष से खुलता है उसके 15 साल में वो मैच्योर होता है। इस हिसाब से जो रकम PPF में पहले साल में निवेश की है वो चौदह पंद्रह साल के लिए लॉक हो जाएगी। इसी तर्ज पर PPF में दूसरे साल की निवेश की रकम 14 साल के लिए लॉक हो जाएगी। PPF अकाउंट मैच्योर होने पर 5 साल के बाद आप एडिशनल उसको यूज़ कर सकते हो, अ, उसकी 5 साल की एडिशनल अवधि बढ़ाई जा सकती है। तो टोटल आप 20 साल के लिए इसमें निवेश कर सकते हो। इसमें मिनिमम 500 रुपये से स्टार्ट करके आप मैक्सिमम 1.5 लाख तक की इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। यह वास्तव में ई ई कैटेगरी का निवेश उत्पाद है। इसका मतलब यह है कि इसमें निवेश की के वक्त टैक्स का लाभ मिलता है, जो इंटरेस्ट मिलता है और मैच्योरिटी पे जो रकम मिलती है उस पर भी टैक्स की छूट रहती है। यहाँ पे आपको जो भी इंटरेस्ट हर साल आपके, अ, PPF अकाउंट में जमा होता रहेगा वो टैक्स फ्री रहेगा, उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं है। इस पर दिए जाने वाला ब्याज के बारे में केंद्रीय वित्त मंत्रालय हर तिमाही में दरें घोषित करता है। अभी हम लोग दूसरा स्कीम देखते हैं, EPF या VPF, कर्मचारी भविष्य निधि, स्वैच्छिक भविष्य निधि। अगर आप सैलरी पाने वाले एम्प्लॉय हैं तो निवेश की इस विकल्प में आप पहले से ही निवेश कर रहे हैं। हर महीने आपको मिलने वाले वेतन से कुछ रकम जो है EPF अकाउंट में जमा हो जाती है। इससे आपके वेतन से काट कर जमा करते हैं।
अगर आप अपनी सैलरी स्लिप की जांच करें तो आपको पता चल जाएगा कि हर महीने ईपीएफ में आपकी कितनी रकम निवेश हो रही है। अगर आप इनकम टैक्स कानून के section 80C का पूरा लाभ उठाना चाहते हैं तो डेढ़ लाख रुपए की निवेश सीमा पाने के लिए आपके केवल बची हुई राशि का टैक्स छूट के विकल्प में निवेश करने। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपका पी पी एफ में इन्वेस्ट हो रहा है तीस हज़ार तो आपको एडिशनल वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की इन्वेस्टमेंट करनी होगी, ना कि पूरी डेढ़ लाख की, क्योंकि तीस हज़ार रुपये आपके पीएफ में कट चुके हैं। या यहाँ यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह भी है कि ईपीएफ में केवल आपका योगदान ही section 80C के तहत टैक्स की छूट के लिए योग्य है। आपके एम्प्लॉयर ने जो टैक्स आपका पीएफ कट करके उनका कंट्रीब्यूशन भी जो दिया रहेगा वो यहाँ पे आपको उसमें कोई छूट नहीं मिलेगी। अगर आप चाहें तो ईपीएफ योगदान से अधिक रकम का योगदान भी कर सकते हैं। यह योगदान स्वैच्छिक प्रोविडेंट फंड में किया जा सकता है। आप इस पर भी इनकम टैक्स कानून के section 80C के तहत टैक्स बचत का लाभ उठा सकते हैं। तीसरा, सुकन्या समृद्धि योजना। केंद्र सरकार की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत लॉन्च की गई यह स्कीम गर्ल चाइल्ड बच्चियों के लिहाज से बेहतरीन विकल्प है। अगर आपकी बेटी की उम्र 10 साल से कम है तो आप अपनी बेटी के लिए सुकन्या समृद्धि योजना खाता खोल सकते हैं। सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट आपकी बेटी के 21 साल होने पर ही मैच्योर होगा। आप बेटी की शादी या पढ़ाई के लिए सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट में पैसे निवेश कर सकते हैं। यह वास्तव में ई ई ई कैटेगरी वाला उत्पाद है। इसका मतलब जैसे मैंने पहले ही बताया आपको, इस पर मिलने वाली मैच्योरिटी पे जो आपको राशि मिलेगी वो हर साल मिलने वाला इस पर इंटरेस्ट, ये सब टैक्स फ्री होगा, इस पर इनकम टैक्स नहीं लगेगा। इसकी भी ब्याज दर की घोषणा हर तिमाही पे की जाती है। अभी चौथी scheme equity liquid saving scheme ELS। वास्तव में तीन साल के लिए इन अवधि वाले इक्विटी म्यूचुअल फंड होते हैं। ई एल एस में निवेश करने पर आप तीन साल के अंदर इस रकम को निकाल नहीं सकते। बहुत से लोग ई एल एस को टैक्स सेविंग म्यूचुअल फंड के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि सारे इसको E L S tax saving fund mutual fund ही बोलते हैं। अगर आप एस आई की S I P month S I P का मतलब सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के ज़रिए ई एल एस में निवेश कर रहे हैं तो हर एस आई पी की किस्त तीन साल की अवधि के लिए लॉक हो जाएगी। यदि एसआईपी की पहली किस्त 15 अप्रैल 2018 को की गई है तो उससे खरीदी गई म्यूचुअल फंड यूनिट 15 अप्रैल 2021 तक नहीं बेची जा सकती। तो उसी तरह सिप की दूसरी किस्त 15 मई 2018 में खरीदी गई यूनिट आप 15 मई 2021 तक नहीं बेच सकते। ईएलएस यूनिट में तीन साल का लॉक इन होता है, इसीलिए यूनिट बेचने पर होने वाले फ़ायदे पर टैक्स नहीं देना पड़ता। पांचवा, term life insurance. Term life insurance के लिए चुकाए गए प्रीमियम की रकम पर आप इन Income Tax का कानून के section 80C के तहत टैक्स छूट का लाभ उठा सकते हैं। टर्म प्लान वास्तव में बहुत ही मामूली प्रीमियम है, काफ़ी अधिक जीवन बीमा कवर खरीदने का मौका देती है। इसमें टर्म प्लान 30 से 35 साल के लिए कर सकते हैं आप। अभी मैं एक एग्जांपल के तौर पे आपको बताऊं, किसी ने टर्म प्लान 30 साल के अवस्था में व्यक्ति के लिए एक करोड़ का कवर सालाना सात या दस हज़ार रुपये के प्रीमियम पर मिल सकता है। section 80C के तहत टैक्स लाभ लेने के लिए आपको हर साल नया प्लान लेने की ज़रूरत नहीं है। एक ही पॉलिसी में सालाना आपको रिन्यूअल प्रीमियम भी section 80C के तहत कर छूट पाने के योग्य है। तो मैं टर्म प्लान का आपका एक इसकी जो ये स्कीम जो होती है ये इस तरह होती है, इसमें आपको मैच्योरिटी पे कोई अमाउंट नहीं मिलती, इसमें आपको बड़ा सम अश्योरेंस मिनिमम कॉस्ट में मिल जाता है। जैसे कि आपकी उम्र तीस साल की है और आपको एक करोड़ का जो कवर मिलेगा वो है सात से दस हज़ार के इसमें आएगा प्रीमियम, हर साल का साल का प्रीमियम सात से दस हज़ार का आएगा। और यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये सिर्फ आपका एक्सीडेंटल डेथ या नेचुरल डेथ होती है तो आपको फैमिली, आपका जो भी नॉमिनी रहेगा उसको एक करोड़ रुपया मिलेगा। तो ये प्योर टर्म प्लान होता है, इसमें कोई आपको रिटर्न नहीं मिलते on maturity. Unit link insurance plan, unit जीवा बीमा योजना और निवेश का मिला जुला रूप है। इसके लिए चुकाए जाने वाले प्रीमियम में एक हिस्सा जीवन बीमा पर के कवर में दिया जाता है, बाकी बचा हुआ हिस्सा रिटर्न के लिए किसी भी फंड में निवेश किया जाता है। यूलिप में चुकाई गई रकम पूरी रकम पर Income Tax कानून के section 80C के तहत टैक्स बेनिफिट मिलता है। आमतौर पर यूलिप प्लान में पाँच साल का लॉक इन होता है। इसका मतलब यह है कि आप यूलिप प्लान खरीदने की तारीख से पाँच साल की अवधि तक इसे पैसे नहीं निकाल सकते। इस हिसाब से आपका पहला प्रीमियम पाँच साल के लिए लॉक हो जाएगा। इसी तर्ज पर दूसरा प्रीमियम चार साल के लिए लॉक हो जाएगा।
यह ध्यान रखिए कि यूलिप में निवेश के बाद पाँच साल से पहले आप किसी भी तरह पैसे नहीं निकाल सकते। अगर आप यूलिप प्लान पाँच साल से पहले बंद कर देते हैं तब भी आप इससे पैसे नहीं निकाल सकते। इसके साथ ही यह भी ध्यान रखना ज़रूरी है कि इनकम टैक्स कानून 1961 के section 80C के अनुसार अगर आप लगातार पाँच साल तक प्रीमियम का भुगतान नहीं करते तो टैक्स का लाभ आपसे वापस लिया जाएगा। जो भी आपने इनकम टैक्स की छूट पाई होगी वो सारी आपसे वापस ली के आपको वापस उस पर टैक्स भरना होगा। अगला, पारंपरिक जीमा बीमा मनी बैक योजना। ये काफ़ी फेमस प्लान है, ये काफ़ी लोगों को पता होगा कि आप जीवन बीमा या मनी बैक प्लान की चुकाए गए प्रीमियम पर भी section 80C के तहत इनकम टैक्स का बेनिफिट ले सकते हैं। इसमें एक शर्त है कि ये अगर आप कम से कम दो साल के लिए प्रीमियम का भुगतान करते हैं, नहीं करते तो टैक्स बचत का लाभ आप ले नहीं पाएंगे। जीवन बीमा पॉलिसी के बारे में एक बात का ध्यान रखना ज़रूरी है कि आपने आपका सालाना प्रीमियम बीमित रकम के दस फीसदी से अधिक नहीं होनी चाहिए। इनकम टैक्स में लाभ पाने के लिए यह शर्त पूरी करना ज़रूरी है। यह नियम अप्रैल 2012 के बाद खरीदी गई पॉलिसी पर लागू है। अपने खुद के लिए, पति के लिए या पत्नी और बच्चों के लिए जीवन बीमा पॉलिसी का प्रीमियम के भुगतान पर ही section 80C का तहत टैक्स बेनिफिट में राहत ले सकते हो। माता पिता, भाई बहन के जीवन बीमा के लिए प्रीमियम का भुगतान पर कोई टैक्स बेनिफिट ले नहीं सकते आप। पाँच साल के बैंक फिक्स डिपॉजिट, इसमें निवेश के इस विकल्प को आमतौर पर tax saving FDs fix deposit के रूप में जाना जाता है। फिक्स डिपॉजिट का अवधि पाँच साल की होती है। इसका मतलब यह है कि यह पाँच साल के लिए आपका फिक्स डिपॉजिट जो है पाँच साल के लिए ब्लॉक हो जाएगा। आप इसे पाँच साल से पहले विड्रॉ नहीं कर सकते। इस पे मिलने वाला ब्याज पर इनकम टैक्स चुकाना पड़ता है, ये टैक्सेबल है इसका इंटरेस्ट। आप इसको एनुअल इंटरेस्ट ले सकते हो अकाउंट में या क्वार्टरली इंटरेस्ट आप अकाउंट में ले सकते हो। ये सुविधा आपको दी गई है इसमें। नेक्स्ट, डाकघर में पाँच साल की जमा। section 80C के तहत टैक्स बचत वाला यह उत्पादन बैंक डिपॉजिट की तरह ही है। जैसे मैंने अभी बताया था आपको कि टैक्स सेविंग फिक्स डिपॉजिट का, उसी तरह ये भी है। यदि आप निवेश करने के लिए पाँच साल के अंदर इसे भुनाते हैं तो इस पर मिलना इस पर आप Income Tax का लाभ ले सकते हैं। इस तरह के डिपॉजिट के लिए ब्याज पर ब्याज दर वित्तीय मंत्रालय द्वारा हर तिमाही पर तय की जाती है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि डिपॉजिट करते समय जो ब्याज दर तय है आपके निवेश पर पूरे पाँच साल तक वही मिलते हैं। बीच में बदलने वाले ब्याज दरों का आपके निवेश पर कोई असर नहीं पड़ता। अभी और एक स्कीम है, राष्ट्रीय बचत प्रमाण पत्र, national saving certificate. Income tax बचाने के लिए काफ़ी समय से लोग का इस इसमें इन्वेस्ट करते हैं। इसकी परिपक्वता अवधि छः साल की है। section 80C के तहत टैक्स बचत वाले इस निवेश विकल्प में विकल्प में समय से पहले कोई भुगतान संभव नहीं है। इसमें मिलने वाले ब्याज पर भी आपको Income Tax चुकाना पड़ता है। हालांकि शुरुआती सालों में कमाए गए ब्याज को एनएससी में निवेश समझा जाता है और ये section 80C के तहत टैक्स की छूट मिलती है। फॉर एग्जांपल, आपने इसमें इन्वेस्ट किया है और आपको दस हज़ार रुपया सालाना इंटरेस्ट मिल रहा है, तो वो इंटरेस्ट आप 80C में क्लेम कर सकते हो और बची हुई रकम फिर आपको एडिशनल इन्वेस्ट करनी होगी। जैसे डेढ़ लाख का ब्रैकेट है तो आपको यहाँ से दस हज़ार रुपये इंटरेस्ट मिल रहा है, तो ये दस हज़ार प्लस आपको डेढ़ लाख में से माइनस करना है और बची हुई रकम का आपको इन्वेस्टमेंट के प्लान के बारे में सोचना है, जो अभी हम लोग देख रहे हैं। इस हिसाब से सिर्फ आखिरी साल में ब्याज की रक की ब्याज ही टैक्सेबल होगा। जो आखिरी साल में आपको इंटरेस्ट मिलेगा वो ही आपको टैक्सेबल होगा। और इसका ब्याज दर वित्तीय मंत्रालय हर तिमाही में इसका ब्याज दर घोषित करती है। अगली स्कीम है वरिष्ठ नागरिक बचत योजना। केवल सीनियर सिटीज़न ही इस योजना में निवेश कर सकते हैं। इसकी मैच्योरिटी का अवधि पाँच साल है। section 80C के तहत Income Tax बचत के इस विकल्प में भी रकम की आंशिक निकासी की अनुमति नहीं है, मतलब आप यहाँ से विड्रॉ नहीं कर सकते। हालांकि आपको जुर्माना देकर अकाउंट को पाँच साल से पहले बंद कर सकते हैं। वरिष्ठ नागरिक बचत योजना में निवेश कर निवेश को समय से पहले बंद करने पर आपको मिले सभी टैक्स बेनिफिट वापस लिए जाएंगे। इस पर ब्याज दरों की घोषणा भी वित्तीय मंत्रालय द्वारा हर तिमाही में की जाती है। होम लोन, ये बहुत से लोगों को पता होगा। अगर आपने होम लोन लिया है तो इस लोन के मूल प्रिंसिपल अमाउंट की भुगतान पे Income Tax के section 80C के तहत आपको Income Tax का लाभ ले सकते हो। यहाँ एक शर्त यह है कि प्रॉपर्टी अंडर कंस्ट्रक्शन का नहीं होनी चाहिए, आपको उसका पोजीशन मिला होना चाहिए तो ही आप इसको 80C के तहत लाभ ले सकते हैं, अन्यथा इसका लाभ आपको नहीं मिल सकता।
इस प्रावधान में घर खरीदने के लिए चुकाई गई स्टैम्प ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन चार्ज के लिए भी आपको Income Tax की छूट मिलती है। जैसे आपने घर लिया है तो वहाँ पे जो स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन भरते हैं वो रकम आपको 80C में मैक्सिमम डेढ़ लाख का बेनिफिट देती है। इसके अलावा इसका बैच जो है वो सेक्शन 24 में आप क्लेम कर सकते हो, जो आएगा income tax house property losses में जो आप क्लेम कर सकते हो। जिस साल आपको घर का कब्जा मिलता है उस वित्तीय वर्ष के अगले पाँच साल के अंदर घर बेचते हैं तो आपको मिलने वाली टैक्स बेनिफिट वापस ली जाएगी। जैसे आपने अभी घर लिया और पाँच साल के अंदर उसे बेच दिया तो ये Income Tax का बेनिफिट जो है वो आपसे विड्रॉ किया जाएगा। दो बच्चों की ट्यूशन फीस पर राहत। आप, आपके अगर दो बच्चे हैं तो उनकी ट्यूशन फीस, स्कूल फीस आप क्लेम कर सकते हो, वो चाहे स्कूल में हो कॉलेज की हो, तो उसका बेनिफिट आप अंडर section 80C में ले सकते हो। यदि आपके दो से अधिक बच्चे तो आप किसी भी दो बच्चे के लिए दावा कर सकते हैं। इसके लिए शर्त यह है कि भारत में स्थित विश्वविद्यालय, कॉलेज, स्कूल या अन्य शैक्षणिक संस्थानों को फीस का भुगतान किया जाना चाहिए। टैक्स में राहत की केवल पूर्णकालिक शिक्षा, फुल टाइम एजुकेशन के लिए ही उपलब्ध है। टैक्स की छूट के दायरे में निजी ट्यूशन, कोचिंग क्लासेस या कोई पार्ट टाइम कोर्स नहीं आता। अपनी शिक्षा या जीवन साथी की शिक्षा की पढ़ाई के पर किए गए खर्चे का भी आप टैक्स के दायरे में नहीं आते। बीमा कंपनी की पेंशन योजना section 80CC। अगर आप बीमा कंपनी के पेंशन प्लान में निवेश करते हैं तो आप इस रकम में डेढ़ लाख रुपए तक का कर सकते हैं, निवेश कर सकते हैं। यदि आप मैच्योरिटी से पहले पेंशन योजना को सरेंडर कर देते हैं तो आप उससे मिलने वाली रकम को उस साल की आमदनी माना जाएगा, आपको उस पर Income Tax चुकाना पड़ेगा। यह ध्यान रखिए section 80C और section 80CC के तहत कुल मिला के टैक्स बेनिफिट की कुल रकम डेढ़ लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। आप अगर अधिक होती है तो आपको डेढ़ लाख ही मिलेंगे। राष्ट्रीय पेंशन योजना, अटल पेंशन योजना section 80CCD। निवेश का यह विकल्प थोड़ा जटिल है। अगर आप section 80CCD 1 के तहत एनपीएस में सालाना डेढ़ लाख रुपए तक का निवेश करते हैं तो यह section 80C के तहत मिलने वाले लाभ में शामिल है। अगर आप एनपीएस section 80CCD 1B के तहत सालाना पचास हज़ार रुपये तक का निवेश करते हैं तो यह रकम Income Tax कानून के section 80C से अलग है।
ये एडिशनल फिफ्टी थाउजेंड का बेनिफिट आप इसमें उठा सकते हो। अटल पेंशन योजना में निवेश करने पर भी आपको यही टैक्स बेनिफिट का लाभ मिल सकता है। इसके अलावा भी अलग और कुछ सेक्शन है जैसे कि एटी जी जी और हाउस रेंट अलाउंस, ये सैलरीड एम्प्लॉयड के लिए है। तो उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बनाया हुआ है, तो अगर आप चाहें तो वो वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि आप एच आर ए क्लेम करके टैक्स कैसे सेव कर सकते हो। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, have a nice day, bye bye.